Welcome back viewers, good healthy morning. हम बात कर रहे हैं हार्ट डिजीजेस पे और पोल का सवाल भी साथ साथ चल रहा है जो कि आपको पता है कि गाड़ी की फ्रंट सीट पे आप किसको बिठाएंगे, माँ को या बीवी को, और फड्डा ज़्यादा कौन करता है इस पे। <laughs> यूजली ऐसा हो जाता है कि आप बिठा तो देते हैं, वो खुद बैठ भी जाते हैं, और बाद में जो पीछे बैठा होता है वो आके लड़ता है कि मुझे पीछे क्यों बिठाया, उनको क्यों आके बिठा दिया, you know things like that. Okay, हम चलते हैं सर की तरफ से।
हाँ, let's get back to serious topic now.
याया साहब का एक सवाल था। <laughs> I know.
Serious.
Yes, Uh, enough of absurdity.
हाँ जी। हम्म।
<laughs> Um, मेरा ख्याल है उनका जो एक सवाल था मैं उसको ब्रीफली टच कर लूँ, फिर then will come to the topic.
हाँ।
उन्होंने कहा कि लोगों की ट्रेनिंग का क्या है। ये कॉन्सेप्ट ज़ाहिर है बाहर तो बहुत डेवलप्ड है, लेकिन पाकिस्तान में भी तेज़ी के साथ डेवलप हो रहा है, जिसको हम सी एम ई कॉन्सेप्ट कहते हैं, यानी कंटिन्यूइंग मेडिकल एजुकेशन।
Exactly. हम्म। हम्म।
ये मेडिकल एजुकेशन ख़त्म नहीं हो जाती डिग्री के साथ या डिप्लोमा के साथ या हायर ट्रेनिंग के साथ।
हम्म।
हर लेवल पे आप प्रोफेसर हों या आप हाउस ऑफिसर हों मेडिकल में, आपको हर सूरत में अपने को अप टू डेट रखना है।
हम्म। अप टू डेट रखना है।
उसकी सर्टिफिकेशंस हैं, वो सर्टिफिकेशन आपकी रजिस्ट्रेशन आपकी ब्रेड एंड बटर के लिए ज़रूरी है। अगर आप बिल्कुल ही सेल्फिश व्यू भी लें तो आपको अगर अपने बच्चे को रोज़ी अपनी बीवी के लिए कमा के घर में आना है तो आपको अपने को अप टू डेट रखना है, वरना आपकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगी।
अच्छा। हम्म।
ये Pakistan medical and dental council इस हद तक तो अभी नहीं गया है, लेकिन ये ज़रूर है कि सी एम ई आवर्स का कॉन्सेप्ट आना शुरू हो गया है।
हम्म।
अक्सर हम लोग एजुकेशन के लिए, फैमिली मेडिसिन के लिए, इंटरनल मेडिसिन के लिए, कार्डियोलॉजी के लिए, पोस्ट ग्रेड लेवल पे भी और हर लेवल पे कर रहे होते हैं। तो ये ये हो रहा है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आपके व्यूअर ने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है और ये बहुत ज़रूरी वाकई नीड है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, echocardiogram, coming back to it, echocardiogram के लिए हम कार्डियक एको भी कहते हैं, हम उसको एकोकार्डियोग्राम भी कहते हैं और सिंपली एको भी कहते हैं, खाली एको।
एको भी कहते हैं, एग्जैक्टली।
एक्चुअली एको जैसा लफ्ज़ से जाहिर है, ये अंग्रेज़ी लफ्ज़ है जिसका मतलब है बाज़ गश्त, जब आवाज़ लौट के वापस आती है।
अच्छा, गूंज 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 <laughs> अच्छा।
जैसे आप किसी खा, खाली कमरे में जाएं, खाली कमरे में जाएं तो आप उसे गूंज हिंदी में कह सकते हैं, लेकिन जो उर्दू और फारसी का जो मुस्तामिल लफ्ज़ है वो एक्चुअली बाज़ गश्त है, जो आवाज़ घूम के वापस आती है।
हम्म।
अच्छा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में उन्होंने ये टेक्नोलॉजी इसलिए बनाई थी कि सबमरीन्स नीचे से भी अटैक कर लेती थी बाज़ दफ़ा, पीछे सबमरीन बहुत नीचे हो जाती थी तो जो समुंदर की तह है उससे टकराने का ख़तरा, तो वो सोनार का कॉन्सेप्ट है, जिस तरह रेडार होता है।
हाँ, बिल्कुल स्मूथ हो जाती थी। हाँ। हम्म।
रेडार में आप एक ख़ास तरह के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स यूज़ करते हैं, यहाँ पे आप साउंड वेव यूज़ कर रहे हैं।
सही।
बहुत सी फ्रीक्वेंसीज़ हैं जो हम नहीं सुन पाते, हमारा ऑल्सेशन सुन पाता है।
ठीक है, क्यों ऐसा मुमकिन है? क्योंकि हमारे कान के अंदर एपरेटस बड़ा मुख्तलिफ है, एक ख़ास रेंज है जिसमें एक ख़ास डेसिबल में और उस फ्रीक्वेंसी में हम सुनते हैं।
ट्वेंटी से ऊपर।
जी हाँ, वो डेसिबल्स हैं।
वो
फिर वो जो आपकी फ्रीक्वेंसी लेवल्स हैं, अब हम उस डिटेल में टेक्निकल बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बस ये समझ लीजिए कि जब आप उसको क्रॉस कर जाएंगे, जिस तरह आप माइक्रोवेव में उसकी फ्रीक्वेंसी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इतना कम कर देते हैं कि वो हीट रेंज में आ जाती है, इस तरह ये साउंड रहता है, ये साउंड चेंज नहीं हो जाता, ये कंप्रेशन वेव्स रहती हैं। जो ए लेवल फिजिक्स के जो स्टूडेंट्स और सब देख रहे होंगे वो जानते हैं कंप्रेशन वेव्स क्या होती हैं और किस तरह मूव करती हैं। यही कंप्रेशन वेव्स एक ख़ास रेंज से जब बहुत बढ़ जाती हैं तो उसको फिर हम अल्ट्रासाउंड्स कहते हैं। इसीलिए इसका एक और नाम कार्डियक अल्ट्रासाउंड भी है। ये सारे नाम मुस्तामल हैं, सारे इंटरचेंजेबल हैं। एक बात सिर्फ मैं ऐड करूंगा, बहुत अच्छा मेरे साथी ने इंट्रोडक्शन दे दिया, सब चीज़ें होती हैं। हम थोड़ा सा बाज़ दफ़ा जब शक में पड़ जाते हैं और सेगमेंटल वॉल मोशन एबनॉर्मेलिटीज़ नहीं देख पाते, तो हम रेस्टिंग एको के अलावा एक और तरीका भी इस्तेमाल करते हैं जिसमें मरीज़ को दौड़ा देते हैं या साइकिल चला देते हैं, ईटीटी की तरह स्ट्रेस कर देते हैं, या फिर कुछ दवाई ऐसी होती है जिसके ज़रिए से हार्ट को स्ट्रेस कर देते हैं, जैसे डोब्यूटामीन स्ट्रेस है। जब हार्ट तेज़ हो जाता है तो उसकी मूवमेंट की वो एबनॉर्मेलिटी जो उसके रेस्ट में नहीं आ रही थी वो आने लग जाती है। तो ये जो माहिरीन बैठे हुए हैं हमारे बराबर में जो ये करते हैं, तो यही ये, ये टेस्ट भी वो देखते हैं, इन दोनों को कंपेयर करते हैं कि रेस्ट को और स्ट्रेस को, इसको हम कह देते हैं स्ट्रेस एकोकार्डियोग्राम। अच्छा, एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है एकोकार्डियोग्राम में।
एक और चीज़ पे
चले, okay, we'll move on, we'll move on.
<laughs> एक कॉल है जी, हाँ जी, वो अटेंड करते हैं।
कॉल बहुत जरूरी है।
अस्सलाम वालेकुम।
हेलो।
हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
गुड Healthy Morning. कौन बात कर रहा है?
मैं तस्नीम बात कर रही हूँ।
तस्नीम कहाँ से?
गुलशन कराची से।
गुलशन कराची से। जी तस्नीम, हमारे पहले पोल का जवाब दीजिए।
आ, ये आ, बेहतर है कि बड़ों की रिस्पेक्ट की जाए और अगर वो आगे बैठते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इसमें इसमें कोई हरज नहीं है और बहुत अच्छा है ये।
अच्छा, तो you agree to it कि कोई भी बैठ जाए कोई मसला नहीं।
जी जी बिल्कुल।
चले, वेरी नाइस। अच्छा जी, क्या पूछना चाहेंगे?
मैं ये पूछना चाहती हूँ कि अभी कोई तकरीबन पंद्रह बीस दिन से आ, मेरी बहुत ज़्यादा सांस फूल रही है। अच्छा। और मैंने ईसीजी भी कराया, वो भी मेरा क्लियर है, शुगर भी ठीक है, कोलेस्ट्रॉल भी नहीं है, और ईटीटी भी कराया था, उसमें मैं 4.5 मिनट चली थी।
4.5 मिनट्स चली अच्छा,
ठीक।
तो वो भी उन्होंने कहा कि और ज्यादा होना चाहिए था, चलना चाहिए था, लेकिन मेरी सांस बहुत ज्यादा फूलने लगी थी। अभी बात करने में भी देखें इतनी सी देर में ही फूल रही है, बैठे बैठे भी ऐसा होता है।
आपका वजन कैसा है बीबी?
आ, मेरा 61 केजी है।
आपकी हाइट कितनी है?
फाइव टू।
फाइव टू है और 51 केजी है।
एंड एज क्या है आपकी?
61।
61, right, okay, Got it now.
आपकी एज क्या है? I am sorry, आपकी एज पूछ अच्छा चलिए ठीक है।
50 50।
एज 50 है, में अप्रॉक्सीमेटली ठीक ही है, थोड़ा हल्का
नहीं, थोड़ा वेट इनका बीएमआई इनका ज़्यादा कैलकुलेट होगा और एशियन बीएमआई डिफरेंट होते हैं बाकी बीएमआई।
अच्छा, आपने ये टेस्ट कराए तो उनमें एज सच कुछ नहीं आया, बस 4.5 पे ही आपकी सांस फूलना शुरू हो गई।
जी, बहुत ज़्यादा होने लगी थी और अभी भी मेरे साथ यही मसला है कि अब सिर्फ बात भी करती हूँ मैं तो मेरी सांस बहुत फूल रही है और बीपी मेरा हाई होने लगा है अब।
अच्छा, ये बहुत अच्छा सवाल है क्योंकि इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात एकोकार्डियोग्राम से जिसे हम बात कर रहे हैं वो आज हम कर सकेंगे।
चलें सर, इनको thank you कर दूं?
बिल्कुल।
हाँ जी, thank you so much for your call on air आपका।
अगर मैं नहीं कहता तो आप नहीं करती thanks.
हाँ जी,
आप प्लीज मुझे बताइएगा कि
हाँ जी, ओ हो हो हो, चलिए जी, हम बता रहे हैं इनका जो।
चलें, देखिए देखिए, बड़ी सिंपल सी एक बात समझ लीजिए, कोई तीस चालीस साल हैं जिसमें एको इतना पॉपुलर हुआ है, इसमें से पंद्रह बीस साल हैं जिसमें कलर फ्लो, जो अब अगर कभी टाइम होगा और अगर हम एको की बात कर सके तो उसमें एक और एक कॉन्सेप्ट है पल्स वेव में कलर कोड करके, उसको ग्रे स्केल यूज़ नहीं कर रहे बल्कि हम बहुत अच्छा फ्लो देख सकते हैं, जैसे वेल्व के लीक होना, अभी उन्होंने बात की थी, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो सबसे बड़ी वजह थी, मैं आपको इंग्लैंड का बताऊं, इंग्लैंड में लेट सेवेंटीज़ और अर्ली एटीज़ में एकोकार्डियोग्राम का जो ओपन डोर पॉलिसी बनी थी उसकी सबसे बड़ी वजह एक थी, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ अनएक्सप्लेन्ड, यानी कि सांस फूल जाना, यानी हार्ट फेलियर का डायग्नोसिस। हम लोगों ने हार्ट फेलियर पे प्रोग्राम किया, हार्ट फेलियर उतनी ड्रामेटिक नहीं होती।
ब्रेथ तो मल्टीपल, आपका लंग फाइब्रोसिस की तरफ जा रहा होगा तो भी आपको
बहुत सारी वजह, एक सौ वजूहात मैं आपको गिनवा सकता हूँ, लेकिन बात ये हो रही है, हम देखें ना, बात ये करें अनएक्सप्लेन्ड की, इनके केस में शायद इनके स्टेमिना का प्रॉब्लम होगा। अगर ये ब्रूस प्रोटोकॉल पे इन्होंने एक्सरसाइज टेस्ट किया है तो ये सेकंड स्टेज का आधा कर सकी, यानी तीन मिनट पहला स्टेज और डेढ़ मिनट और साढ़े चार मिनट। ये एक्टिविटी इनके लिए ज़रूर कम है, लेकिन इनको देखना पड़ेगा। बॉडी हैबिटस कहता है, हमारा मोटापा जो है साउथ एशिया में ये रिस्क है। अभी हम लोग थोड़ी देर पहले प्रोग्राम से बात कर रहे थे कि साउथ एशिया में जो एपिडेमिक है कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ का और बीमारी दिल का, उसमें एक बड़ी वजह हमारे पैटर्न ऑफ ओबेसिटी है, जिसको हम पेयर शेप्ड ओबेसिटी और एप्पल शेप्ड ओबेसिटी का कंपैरिजन करते हैं।
अच्छा, यही मैम, आपके पास जो पेशेंट्स आते हैं जो इस तरह की चीज़ें, वो आपको जनरली किस तरह उनका आउटलुक कैसा होता है?
सेंट्रल ओबेसिटी।
थिन, स्लिम, ट्रिम लोग आते हैं?
वो सारे उसके होते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि कोई मोटा ही हो तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो।
और यंग लोग
तो ये बड़ी मिसलीडिंग सी एक वो होती है बात कि भाई अगर कोई मोटा है तो ही उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रही है, कोई दुबला पतला इंसान हो। बाज़ वक़्त आपके पास ऐसे केसेस आते हैं कि अकल हैरान रह जाती कि कोई एक्सरसाइज इंस्ट्रक्टर है, अब बताइए एक एक्सरसाइज इंस्ट्रक्टर है उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रही है तो आपका माइंड फ़ौरन क्वेश्चन करेगा कि इसको तो होना ही नहीं चाहिए, तो उसको तो आप पहले ही रूल आउट करेंगे कि कभी ऐसा तो नहीं है कि इसको हार्ट का कोई प्रॉब्लम है, तो वो तो राइट है।
right.
लेकिन अगर कोई एजमेटिक पेशेंट है या किसी को लंग्स का प्रॉब्लम है तो भी आप कह सकते हैं कि चलिए इस वजह से हो रहा, लेकिन कोई और रीज़न नहीं है फिर तो आपके लिए उसको एक्सप्लोर करना बहुत ही ज़रूरी है।
हाँ हाँ। अच्छा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ में यूजुअली कहाँ प्रॉब्लम आता है?
शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ में जैसे कि आपका अगर हाई ब्लड प्रेशर है, अगर आप एक फ्लाइट एक जीना चढ़ के ऊपर गए हैं और आपका सांस फूल रहा है, आपने अक्सर सुना सुना होगा कि लोग कह रहे हैं कि मेरी सांस बड़ी उखड़ रही है, या मैं हाँ सांस उखड़ रही है, मुझसे चला नहीं जा रहा है, या ये कि मैं एक मंजिल चल चल के जाती हूँ या जाता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे सांस नहीं आ रही, मेरा सांस फूल रहा है।
हम्म। हाँ, उखड़ रही है, हाँ। और बहुत पैल्पिटेशन हो रहा होता है।
ये सारे इंडिकेशन होते हैं कि आप सबसे पहले बाकी और जितने भी ऑर्गन्स हैं वो तो वेट कर सकते हैं, मगर हार्ट नहीं वेट कर सकता।
हम्म।
उसके लिए आपको इमीडिएट अपने या तो फैमिली फिजिशियन के पास जाएं या फैमिली फिजिशियन से अगर आपको रेफरल चाहिए तो कार्डियोलॉजिस्ट को राइट अवे देखें, ताकि अगर कोई जो प्रॉब्लम इस वक्त है वो आपका फ़ौरन ही दूर हो जाए, चाहे आपको मेडिकेशन देनी पड़े या आपको अगर कार्डियक कोई डिजीज़ हो गई है, अगर आपकी आर्टरीज ब्लॉक्ड हैं इस वजह से आपको हो रहा है, तो ताकि फिर बाकी फर्दर उसकी वो
कार्डियोलॉजिस्ट के पास, ठीक है।
जी हाँ।
की, किया जाए, जी इन्वेस्टिगेशन की जाए।
इसमें शायद एक पॉइंट में अगर एक और आपकी इजाज़त से ऐड कर दूं कि एक ज़माना था जब हम हार्ट का डायलेट होना और बड़ा होना और सिस्टोलिक फेलियर जिसे हम कहते हैं उस पर हम बहुत ज़्यादा जोर देते थे और डॉक्टर एक मुआयने के दौरान ये देख के फैसला करता था कि हार्ट नॉर्मल साइज़ का है, एक्सरे पे भी ठीक लग रहा है दिल का साइज़ और सब कुछ, तो ये नहीं। जब एको ने इंटरेस्ट डेवलप किया तो स्पेशलिस्ट बने, ऐसे स्पेशलिस्ट बने जो टेक्नीशियंस हैं, जो सोनोलॉजिस्ट हैं, जो कार्डियक सोनोलॉजिस्ट हैं, स्पेशलिस्ट काम कर रहे हैं, लेकिन डॉक्टरों फिजिशियंस के भी एक्यूमेन में बहुत इजाफा हुआ। मिसाल के तौर पे मैं आपको बताऊं तो शायद आप हैरान हो कि 50 परसेंट लोग जिनको हम कंजेस्टिव हार्ट फेलियर कहते हैं, यानी उनके लंग्स में ऐसा पानी आ रहा है जो उनको सांस फुला रहा है, ठीक है, उन 50 परसेंट लोग उनमें से वो हैं जिनका हार्ट की जो पंपिंग कैपेसिटी है वो या तो नॉर्मल है या नियर नॉर्मल है, जिसको हम left ventricular ejection fraction preserved heart failure कहते हैं।
अच्छा।
ये सारा डायस्टोलिक हार्ट फेलियर नहीं है। हम लोगों ने इनफैक्ट एक प्रोग्राम किया भी था, या तो आपके प्रोग्राम में या Health शो में, जिसमें हम लोगों ने ये बात की थी कि कब ऐसा हो सकता है कि बस आप डिसीव हो जाएं हार्ट फेलियर से।
हाँ।
तो हार्ट फेलियर हालांकि थोड़ा सा सख्त लफ्ज़ है, मैंने पहले भी यूज़ किया था। हार्ट फेलियर का मतलब वो नहीं होता कि गिर जाए, वो कार्डियक अरेस्ट होता है। हार्ट फेलियर का मतलब ये होता है, लोग आमतौर पर जी हार्ट फेल हो गया गए, बच्चे पैदा होते हैं हार्ट फेलियर के साथ, बड़े होते हैं उनके अपने बच्चे पैदा होते हैं, ठीक है ना।
होता है, मतलब
तो ये हार्ट फेलियर इस किस्म की कंडीशन है, उसके प्रॉब्लम्स हैं, कुछ ट्रीटेबल फैक्टर्स हैं, कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो नहीं ट्रीट हो पाते। उसमें एक्सट्रीम में तो हमें कार्डियक ट्रांसप्लांट और पता नहीं क्या कुछ करना पड़ता है, और बाकी और बहुत सी कॉजेज़ हैं। हमारे पास अभी भी कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ सबसे बड़ी वजह है, लेकिन रिमेंबर अभी भी एशिया में हाई ब्लड प्रेशर बहुत बड़ी वजह है ख़वातीन में हार्ट फेलियर का, और ब्लैक वुमेन में सारी दुनिया में हार्ट फेलियर में हाइपरटेंसिव हार्ट फेलियर बहुत बड़ी वजह है। वाइट लोगों के अंदर कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ ने बहुत पहले टेक ओवर कर लिया था, अब साउथ एशिया एट पार आ गया है। अब हमारे यहाँ कोरोनरी इतनी बढ़ गई है कि हम
किसी चीज में तो बड़े लेकिन बड़ी खतरनाक चीजें बड़े कॉल लेते हैं।
नहीं नहीं मगर मगर
हाँ, कुछ कह रही थी मैम?
नहीं, मैं ये कहना चाह रही थी कि ये टेस्ट अगर आप समझें कि सिर्फ बड़ों पे ही होता है, ऐसी बात नहीं, मैं बच्चों के एकोकार्डियोग्राम करती हूँ।
हम आते हैं बच्चों के एको पे।
एक कॉल अटेंड करके फिर इस पे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
यूसुफ साहब, गुड Healthy Morning.
बेटा कल क्या खैरियत रही?
बस खैरियत थी।
खैर इंट्रोडक्शन में आपने बता तो दिया था।
हाँ, थोड़ा थोड़ा मैंने एक्सप्लेन कर दिया।
हम तो बेटा आपके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपको गर्म धूप और ठंडी हवा से भी बचाए और आप कुछ भी ना
अल्लाह, thank you
विटामिन डी की डेफिशिएंसी ना हो।
हो आपको। और ये बहुत अच्छा है कि आज आप सेहतमंद होके आ गई हैं।
Thank you so much, thank
अच्छा, दो तीन सवाल मेरे जहन में, अब मैं कोई टेक्निकल इतनी गुफ्तगू तो नहीं करना चाहता, ना समझता हूँ।
हाँ जी। हम्म।
पहली बात यह है कि डॉक्टर साहब से सवाल करना, दूसरी जो डॉक्टर साहबा बैठी है उनसे सवाल करना।
ठीक है।
डॉक्टर साहब से ये सवाल करना है कि डॉक्टर साहब ये जो हार्ट का मर्ज है, एक जमाने में ये कहा जाता था कि ये अमीरों का मर्ज है, फिर उसके बाद कहा जाने लगा ये मोटापे का मर्ज।
हम्म। हम्म।